ओम नमाशिवाय श्रावन माश सुक्ल पक्ष बुद्धवार एकादसी तिथी सुबह 7 बचकर 50 मिनट तक लगी रहेगी तत्पस्चाद गादसी तिथी प्रारम हो जाएगी चंदर्मा पूर्वा साढ़ा नक्षत्र में चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी सुक्रदेव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, सुखी, शांत, प्रकृती वाले भागिशाली और लोगप्री होते हैं ऐसे जातक दूसरों की सहायता करने वाले इमांदार, सम्वेधन शील, आशावादी और आवस्षक्ता से अधिक उधार हिर्दय वाले होते हैं ये आधनिक किस्म की वस्तूओं का संग्रह करने वाले घनिष्ट मित्रों से युक्त, कला तथा संगीत के प्रेमी, दूसरों से सम्मान प्राप्ट करने वाले कारे कुशल, उन्नत गामी और उच्चा विलासी भी होते हैं यदि सह्योगी लगन रहा, सुक्र और ब्रिहस्पति की स्थिती अंपूल रही तो पूंड सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन धनू राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशिस्वामी ब्रिहस्पति देव है आज भी शनी और चंद्रमा की यूती धनू राशी में ही बनी रहेगी जिसका मिला जुला प्रभाव चंद्रमा और ब्रियास्पति की राशियों वाले जात्कों पर पड़ता रहेगा मेश राशी के जात्कों के लिए स्वास संबन्थी उतार चड़ाव लगा रहेगा सारीरिक रूप से आलस से और मानसिक सुस्ती महसूस होगी मगर ब्यावसाइक दाईत की पूर्ती होगी और कारे छेत्र में उत्साह जना की स्थित्ती बनी रहेगी मगर सुक्ष शान्ती में कमी महसूस होगी विवेशनात्मक कारिओं में पत्नी की सलाह लाह दायक सिद्ध होगी अधिकारिओं वासासन सत्ता का सहीयोग बना रहेगा माता के स्वास्त की चिंता संभावित है साथी साथ अपने सामान के प्रति सचेत रहे चोरी होने या गायब होने का अंदेशा बनता है हालाकि शिक्षा प्रत योगता में सफलता मिलेगी वैवाहिक मामलों केलगी आज का दिन अनकूल रहेगा और देव दर्शन के योग बनते हैं ब्रिश राशी के जात्कों के प्रभावसाली व्यक्तित और बौधिक छमता में बृध्धी योगी और कारिच शित्र में उसका निवेश अपने बुध्धी कोशल से सफलता दायक सिद्ध होगा मगर कुछ मामलों में संघर्ष की इस्तिती बनी रहेगी योजनाओं में विवाद की इस्ति या रुकावट संभावित है मीजी मामलों में भी तनाव पैदा हो सकता है विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अपने प्रयास जारी रखें पतनी के स्वास पर भी ध्यान देना चाहिए मीजी संबन्धों में मानसिक दबाव और छोटी यात्रा या प्रवास की स्थिती संभावित है और वाहन सावधानी से चलाएं मिथुन राशी वाले जात्कों को कारे च्छित्र की ब्यस्तता बनी रहेगी नई कारी ओजनाओं के प्रस्ताव मिलेंगे मगर सकारात्मक सोच और सक्रियता में कमी संभव है और निरने लेने की च्छमता प्रवावित रहेगी कुछ ही ओजनाओं के कारे रूप में परिवर्टित कर सकते हैं साजेदारी के कामों में भी लाव संभव है मगर आय की गती धीमी रहेगी मारी की मिर्दूलता बनाए रखे निजी वर रिष्टेदारों के बीच तनाव पूर्ण स्थिती संभवित है मगर पारिवारिक प्रेणा मिलती रहेगी और आठिक पक्ष मजबूत रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन अन्कूल है नौकरी करने वाले व्यक्ति राहत महसूस करेंगे हर काम आसानी से संभण होगा और वैवाहिक प्रयास फलिभूत होगे करकराशी के जात्कों को कारिष्ष से संतुष्टी मिलेगी और मन मुताबिक काम होते जाएंगे अधिकारियों का सहयोग और सानिय धे बरकरार रहेगा और सकारात्मक फिरणा मिलती जाएगी मगर मन में उठ रहे नकारात्मक विचारों से दूर रहे वाद विबाद को टालना उचित होगा आर्थिक लाव मिलता जाएगा और साचेदारी सफल रहेगी विद्यात्यों के लिए आज का दिन सामान रहेगा भावनात्मक लगाव और मानसिक संवेदना बढ़ी रहेगी संतान के प्रती चिंता का माहौल और पारिवारिक सदस्यों के स्वास पर ध्यान देना चाहिए साथ हैं वाहन सावधानी से चलाएग सिंग रासिके जातकों की पेट संबन्धी जटिलताएं बढ़ सकती है मगर उर्जा अस्तर और सक्रियता बनी रहेगी और आत्मिश्वास में उतार चड़ाव संभावित है नई कार्योजनाओं की पहल जारी रहेगी और कारिछित्र का बिस्तार होगा आर्थिक मामलों में नय निवेश का योग बना हुआ है सनी चंद्रमा की यूती और चंद्रमा का सुक्र के नक्षट्र में होने से सक्रियता प्रभावित होगी विध्याथियों को मेहनत अधिक करनी पड़ेगी नयाला या वाद विवाद सम्मंदित मामलों में अनुकूलता मिलेगी वैवाहिक प्रयास सार्थक होंगे और पारिवारी प्रतिष्ठा में व्रिद्धी होगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा कन्या राशी के जात्कों के लिए आर्थिक लाव के कई नए औसर सामने आएंगे कारिच्छत में निवेश का योग बना हुआ है जो कि लावदायक होगा नई कार्वियोजनाओं में सफलता मिलेगी और आपका बुद्धिक अशल लावदायक छेत्र में ले जाएगा मित्रों और संबंधियों का सहयोग आपके लिए लावदायक सिद्ध होगा वैवाहिक योजनाएं फलिभूत होगी और सामाजी प्रतिष्ठा में बृद्धि होगी स्वास्त के प्रती ध्यान रखना होगा सांसों से और पेट से संबंधित जटिलताएं संबावित हैं चंद्रमा सुक्र के नक्षत्र में हैं भाग वस काम अच्छे होगे तुला राशिक के जात्कों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा नेत्रित करने की छमता बिक्सित होगी सकारात्मक प्रिरणा मिलती रहेगी और कार छेत्र में विस्तार की प्रवरिक्ति बनेगी नई कारियोजनाओं के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साजेदारी के कामों में सफलता मिलेगी और सरकारी कामकाज पूरे होंगे आठिक वक्ष में सहोधरों से सहयोग मिलेगा और रुके हुए काम संपन्न होंगे अध्यान अध्यापन के लिए समय अनकूल है रुके हुए या विवादित मामले भी सुलज सकते हैं उचित समय का इंतिजार करें और पिता के स्वास्त के प्रति सचेतर हैं ब्रिष्चिक रासे के जातकों के लिए कारे छेतर में विस्तार होगा और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी मगर नकारात्मक सोच संभावित है सनी चंद्रमा की यूती वाणी भाव में है नकारात्मक सोच के लिए प्रगृत्ती बनी रहेगी हाला कि कारेचित की निरंतरता जारी है और आर्थिक लाव के कई आउसर सामने आएंगे मगर कुछ उद्यशों की पूर्ती में ब्यावधान भी संभव है हाला कि नीजी संबन्द प्रगाड होंगे और साजेदारी लावदायक रहेगी संतान संबन्दी चिंता अभी बनी रहेगी विद्यातियों के लिए आज का दिन सामाने होगा और अपने स्वास पर विशेष ध्यान देना चाहिए धनू राशिक के जातकों की सारीरिक उर्जा और मानसिक सक्रियता और साथ ही दिड़िच्छा सक्टी और आत्मिश्वास प्रभावित होंगे सनी चंद्रमा की यूति आपकी रासी पर है वाणी में मधुर्ता कायम रखे मगर नवीन कार्योजनाओं में इस्थिर्ता बनी रहेगी कुछ कामों में रुकावट याड चने भी संभावित है मगर आठिक वक्ष मजबूत रहेगा और लाव के कई आउसर सामने आएंगे सामाजिक प्रतिष्ठा बनी रहेगी मगर विभागी ये मामलों में सावधानी अप्यक्षित है सिक्षा प्रत्योगिता के लिए समय अनुकूल है वैवाहिक मामलों में सफलता मिलेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा मकर राशिके जात्कों को नीजी मामलों में जटिलताएं संभावित है मानसिक उत्यजना और मन का अंतरदंद आज के लिए दिन जादा रहेगा ब्यर्थ की भागदोड अनावशक यात्रा और अपवय का संकेत भी मिलता है हाला कि परिष्थितियों को ध्यान में रखते हुए आप अपनी योजनाओं को कुछलता से नियंत्वित करते रहेंगे सासन सतावा अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आर्थिक वक्ष सामान रहेगा अध्यन अध्यापन में परिश्रम आवशक है पारिवारिक तालमेल में कमी और नीजी संबन्दों में तनाव महसूस होगा और वाहन सावधानी से चलाएं कुमबर आशिके जात्कों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा प्रयासों में तेजी आएगी और पारिवारिक सहयोग में बृद्धी होगी। आर्थिक लावमन मुताविक बना रहेगा। पहले की रुकी हुई योजनाओं को लागू करने में मदद मिलेगी। विवादित योजनाओं में समझावता करना लावडायक रहेगा। नेजे संबन प्रगाड होंगे। धार्मिक भावना बलवती रहेगी। सामाजिक बेवस्था बढ़ी रहेगी। और पारिवारिक सुख सभाद में बृद्धी होगी। मगर स्वात संबन्धी मामलों में आवसक सावधानी बनाए रखे। मीन राष्णी के जात्कों को आज के दिन मानसिक चिंता और मन का आंतरद्वन्ध हावी रहेगा। बुद्ध राहूं के यूती और सनी चंद्रमा के प्रभाव से कारी योजनाओं के छेत में निर्णय लेने में उतार चड़ाओं की इस्थिती बनी रहेगी। उत्साह और आत्मिश्वास में कमी महसूस होगी मगर अपनी रूकी हुई योजनाओं को चालू करें। संखर्स और मेहनत की प्रभृत्ती बनाई रखें। सफल रहेंगे। संतान के प्रती चिंता बनी रहेगी। हलाकि आतिक सहीयोग मिलता रहेगा और आपके आवश्चक काम संपन्न होंगे और नीजी संबंधों में ध्यान रखना चाहिए। साथ ही स्वास संबंधी आवश्चक सावधानी बनाई रखें। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे। ओम नमाशिवाए।